स्टुडेंज 15 माई को होने वाले क्लास 3 के साइंस के पेपर के लिए इस बीडियों में लेकर आपके लिए 100% most important accepted questions यानि इस बीडियों आप पूरी complete आप जानेंगे कि बोर्ड में यानि CBC बोर्ड क्लास 3 के छातर साइंस का पेपर जो उनका 15 माई को होगा तो ऐसे में उनको कोन से questions जो है most most important होने आपके दो हें रिकीस के examination को लेकर तो चलिए भिना देर करते हैं हम सीधा सुरुआत करते हैं questions पर आपको बताते हैं पूरी complete जो है questions और अंसर डिसकसिन करने वाले हैं आपको पूरी complete में बताऊंगा कि दो हें रिकीस examination को लेकर आप लोग तैयारी कर हैं तो कौन-कौन से questions है जो CVC board के चात्रों को कर लेना है तो day by day जो हमारे questions का series है जो लगतार इसी तरीके से चल रहा है तो चैनल को subscribe करने के साथ-साथ notification bell को भी आउन कर लिजेगा क्योंकि आपके examination करीब है तो ऐसे में important videos जो मैं आपको देने वाला हूँ यह पूरी तरीक पहले questions जो देखिए पहला questions जो है आपका I-C related questions बना है यह आई chapters आपका question यह आप देखने को मिला है यह questions जो है यह questions जो है 3 marks के लिया जासे most important हो जाता है तो सब लिए यानि कि सबसे पहले questions को यह अच्छी तरीके से carefully जो है आपके questions को पढ़िए और questions को यह समझने की पहले questions करिए कि questions पूछ के रहा है क्योंकि हमें point to point board में answer देना होता है जैसे कि आपको पता होगा कि आपको questions कई सारे students क्या होते हैं कि questions को पहले लेते हैं और जल्दी बाजी में answer लिख देते हैं पर बाद में पता चलता है questions समय कुछ और पूछ रहा था लेकिन answer हमने कुछ और दिया आते हुए सवाल को गलत करके आ जाते हैं तो हावर यानि सबसे पहले पढ़िए हावर be able to see distance and nearby object clearly यहां पर पहला questions जो है खतम होता है उसी के बाद इसी में फिर से एक next question पुछा है which part of I help in changing curvature of planes यहां पर देखिए changing curvature of planes कौन सा पार्ट है जो आई का help करता है curvature of planes पर ज यह सिद मालूम होगा कि distance object और nearly object को हम इसलिए clearly देख पाते हैं इसका जो में कारण है property of accommodation क्योंकि जो है property of accommodation जो है ability to change of I is focal length यानि कि focal length को इसके अंदर ability होती है change के कारण है जिसके कारण जो हम दूर का पास को जो है clearly देख पाते हैं वहीं दूसरा कारण देखिए beach part of I help in changing curvature इसका तो बहुत सिंपल अंसर है यह सब जो है आप लोग इनकी practice का लिए सिलेली मसल्द है यानि कि जो help करता है changing curvature of plane वहीं वहीं next question की बात करें तो next question देखिए next question क्या है यह question जो है यह भी important question है 3 marks के लिया जैसे most important questions हो जाता है CBC board के चात्रों के लिए science की paper 15 माई को देने व फीचर आया है वो आपके लिए काफी helpful होगा यानि just a click of photo आप अपने doubt का solutions पासकते हैं doubt पूछना बेहती असान है आपको जीस question में doubt है उसको देखिए आपको कैसे पूछना है मैं आपको बताता हूं सबसे पहले an academy आपको download करेंगे आप तो an academy आप download करने के बाद यहाँ प प्रें गोल से लिक करेंगे देखिए question कैसे पूछना है एक नया feature जुड़ा है यहाँ पे नीचे थोड़ा सा scroll down करूँगा class लिक करने के बाद यहां पर देखिए ask doubt आया है यानि कि आपके जोभी questions में आपके doubt है उसकी simply photo click और आपका जो है crop करके आप अंसर उसको video solutions यहाँ पर click करने के बाद आप से पुछेगा submit your doubt तो आपके यहाँ पर क्या करना है यहाँ पर questions की आप लोग यहाँ पर click करके picture ले लिनी है या already आपने question ले रखा है तो उस question का picture ले रखा यहाँ पर gallery से select करेंगे मैं आसे select करता हूँ मैं आपको पूरी complete demonstrate करके दिखाता तो देखे मैंने यहाँ पर gallery से question को select कर रखा मुझे यहाँ पर example जो है यहाँ पर 34 questions को पूछ के दिखाता हूँ आपको यहाँ पर देखे 34 questions को यानि जो questions को पूछना है वहाँ आप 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 लोग सिंपली उसे crop कर लेंगे मैंने 34 question को crop कर लिया है अप crop करने के बाद जो है यहाँ पर पूछा है which subject is dot from यहाँ पर simply questions मैंने science को पूछा है तो मैं यहाँ पर science पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर देखें कि दो तीन चेकन बाद ही यहाँ पर solutions मिल गया है तो इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर doubt पूछेंगे और any academy आपको download करते समय और doubt आ permission of larger number of compound सबसे पहले बात करें तो carbon जैसी के अपने chapter पढ़ा है तो पता है carbon जो है चार बोंड आपको form कर सकता है यानि कि बात करें तो carbon की पहली property है catination जिसकी कारण जो है यह form करता है अधर multiple bone form कर सकता है अधर carbon of compound के साथ और साथ त्रेट्रा बैलेंसी यानि कि बात करें यह चार त्रप से यानि कि carbon जैसे आपको पता ट्रेट्रा बैलेंसी सो करता है carbon जो है चार त्रप से बोंड के form कर सकता है carbon तो इसकी जो यह property होती है इसी कारण जो multiple bone से बना सकता है उसी तरीके से function group आपको इसमें find out करना है काफी जी सवाल है जैसे function group यहाँ पे OH हो गया हो जाते हैं आप सारे questions के अची तरीके से practice करिए तो देखे function group मैंने बता दिया उसके बाद यहाँ पे देख लीजे next question आता है वाई convex mirror इसका अंसर बहुत सिंपल है यानि कि vehicles में जो rear view के लिए यानि कि बात के अधनादर देखे जो आपका जो questions है यह questions जो है two marks में आपका easily पूछ लिया जाता है इस type का भी questions को एक बार अच्छी तरीके से practice करिए क्योंकि इस type के भी questions जो है three points में भी आपको कई बार board में पूछ लिया जाते है student is to conduct a experiment to source CO2 is released during respiration तो इसमें देखी क्या है इसका simple two precautions आपको बताने है तभी किस वीडियो में इतना ही इसी तरीके से और भी वीडियो जो है लगतार आपके लिए में ला रहा हूं मैथ हो science के लिए और साथ साथ एसिस्टी के लिए भी आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं वीडियो कैसा लगा वीडियो को नीचे कमेंट सेक्षन बताईएगा चैनल पर पहली बराया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं पूलिएगा अभी करेंश बीडियों में इतना ही जाहिए